दुनिया पिछले दासवी सालनाच एनी रफ्तार ना बदल जाएगी, एक अदे सोच जाए भी नाई से टेलीफून तो स्मार्टफून, पेट्रोल कार तो इलेक्ट्रिकल कार, ट्रेन तो लेके मंगल ग्रैदी यात्रा इनी जल्दी हुई के आम आदमी नो उस दी पनकमिनी लगी ते एस बदल दी दुनिया दे विच सब तो रफ्तार ना जो चीज साड़ी जिन्दीगी दा हिसा बांदी जारी है ओ है वर्चुल रियालिटी पर ए वर्चुल रियालिटी है की? तब तो पला एड़ा अखर है वर्चुल इदे फोकस कतना बेना इन दा अखरी आर्थ की होंदा है यह से इदे डिक्सिनरी मेनिंग देखिए तो डिक्सिनरी आर्थ वर्चुल दा होंदा है विहारो चीज जो मैनू लगदा है विद इग्जिस्टंस है पर वोसलियती होंदी नहीं वर्चुल रियाल्टी एक ऐसा एंवार्मेंट क्रियेट करके देंदी है तो अनू कि जो चीज एक्चुली है नहीं वो तो अनू देश दी पई है और जो अच्छुली तो अनू देशनी चाहिए और देश नहीं रही इनू सम्झनली साड़े को सब तो बेस्ट एक्जम्प अनू कि अधर दूर किदर पानी है तो मैं ओधवल जाना रहना जोग उत्ते पहुंच देखना है कि पानी ते एक्चुली है नहीं मिराज है मैं जिनना ओधवल जानना हो और दूर जान्दी रहना है वर्चुली सम्झान लिए खोर बोत वधिया चीज एगी और आगी है अधर मैं मैं आपने अभि बोल ना शूर्च उरू कर दोना जो मैं अपने आपने बोलना शुरू कर देना कई अब आत्मार्ट मुझनी मॉर्या उन्दी चुरू करदें हो फिर और तर जानौन था है उन्दि वर्चॉल रियालिटी एक सुपना है, वो चीज है जिस दी कोई हो दी नहीं, या फिर एक मिराज है, यह है कि इन्नों समझन देले इस शैर सानूं साड़े गुरुवाँ दी गुर्बानी तो सिख्या लणी पाएगी अगलों समय गुर्बानी एक सुपना दुनिया दे पासारनों माया दे पासारनों भर्चॉल कहरी है एक देखननों फ्ल्करननों तच करननों मैंनों सब सच लग रहा है पर एक सब्सक्राइब एक कुछ भी साच नहीं यह टोटल मिथ है मिथ है इसलिए कि जिद आसे अदय है मैं आपने जो मर्जी देकल हमाँ, मैं आपमे वड़े दन्हा मयल बना हमा, मैं बडे तो वड़ें गडी लग खरीतल हमाँ मैं जितठे मर्जी जो मर्जी खरी ला मैं लोगी मुत एक्षोल FScendo वर्ड चे नहीं हाँ ज़िने सुख दुख ली जासा पजसली इंदे नाल जुड़े सारे साख संबंधी मेरे बच्चे मेरा कुटाम जदे लिए कम कर रहे हैं गुर्बाणी ने कै एवी मिथी यह मिथिया गयों है इन भी मिरा नाल ली रहना एक दिने शरीर इते रहे जोगा तो मैं चले जाना है इस श्रीर करके गुर्बाणी मन वहीं समझें दी ज्यों सुपना और पेखना ऐसे जग को जाए इतना सुपना है उद्धा ही इस जगनु जान उस जागदे विच एश्रीर डड़ा मेरा एगा एवी एक सुपने दीन यहीं जो भी में टच कर रहे हैं फील कर रहे हैं सब को ज दिल लाननों वही गुर्बाणी मन समझें दी बिए तो बड़ी मुरखताई है गी तूकि साचते है नी एक दिन एतन मेरा नल रहना नी जा सब चलाई जाना ए मिथ है गी है इजन नल चित लाना भी मुरखताई दा ही काम है गुर्बाणी दे हिसाब नल साड़ी दुनिया जित्ते असी रह रहे हां साल रहे हां अपने परवार नाल समा बतीत कार रहे हां ए सब रियल नहीं सानू एना आड़े दुवाड़े दिया चीजां ते एना यकीन हो गया के असी इसनू शायद रियल दुनिया समझन लग पए हां पर ए दुनिया तक अधे रियल है नहीं सी इस दुनिया नोसी तरमदी पाशा देविच दवैत दी दुनिया भी केनने हैं पर गुर्बाणी भी नू केन दी पाई रे जग दुखिया दूजय पाई दूजय पाई मल्लबी एक परमेशर नो छड़ के ज़द मैं दूजय नल प्यार पालया होई सारी दुनिया मल्लबी दुवैत दी दुनिया जे फिजिकल दुनिया एक दुवैत दी दुनिया मतलब कि एक स्केंटरी दुनिया है तर साड़ी कोई रियल होद भीता होएगी जेकर असी एक फाल हां ते साधियां जड़ा भी था के ते होन गिया और यह दुनिया केड़ी है जड़ी असी शायद कदे महसूस ही नहीं कीती रेलिटी ते अखरी अर्थ है का ट्रूफ, सच, असलियत जिदी होन हमेशा वस्ते गी है पर सच ओ है जिदी ते वक्त दो कोई परबाव है और जिदे कि मैं एक एग्जेम्पल ला ला लना भी अज मेरी उमर 43 साल या ये उमर कल 46 साल हो जाएगी, अगले साल सुनताली साल हो जाएगी ये वक्ती सच है इनों पर फैक्ट कह सकते हैं पर इदे तो समय दा बहुत वड़ा परबाव एह हर पाल मेरी उमर चेंज होंदी जा रही है गुर्बानी नो इसलिए सच नहीं कह रही है सच ओई है जिसने वक्त दा परबाव ने जैसे कुद्रदे वी एक्जम्पल ले लिए भी सूरा जानदा है राती चंदरमा आजानदा है दिन तो बाद रहातो रही है मौसम बदल रहे ने पर एवी तान तक ही ने जब तक वक्त है एक ओ समावी सी गा जदो सूरा सी गई ने चंदरमा सी गई ने एक ओसमावी आएगा जदो वे सारा समाव खतम हो जाएगा ते चीज़ भी खतम हो जाएगा पर सच उनने कदी पराणा नहीं होना इसलिए गुर्बानी ने सानो सच दी डेफिनेशन रियालिटी डेफिनेशन बिल्कुल शुरू चिदे थी जब जी साफ देविच आद सच ज उन ए सच साड़े सारे अंतर एक समानवर्त रहा है इन गुर्बानी केंदी सब मैं जोत जोत है सब जड़ा सच है एक जोत है कि मैंनों सनिया दे रही है कि इस जीवन चे रहे के जीवन नों जीना की में है इस जगत देखना की में है इन्नों समझना की में है उन बाहर बाहर साचल सुनेया दे रही है जग हो अक तो इसको लिख फुपसूरत चभश्य जड़ा पागतर अविधास जी दा का उझना यना सारी साच दी दुनिया देफिर बिस्क्रिप्शेन देती है पगतर अविधास जी एक बड़ी खुपसुरत दृस्टानत पेश करतेंने कि हा इंदा इक सच दी दुनिया नं तो नाम देने ने बेगम पुरा सहर को नाम एक स्टेट ऑफ माइंड मेरी स्टेट ऑफ माइंड उन्फे पहुच गई है जिते कोई कामनी एगा पर केंदे इक पूरा सहर है ते कल्ला मैं नहीं रह रहे हैं तो बड़ी दुनिया रही है उन्हों दुनिया च कोन है वो सारे पेवर जैसे है तुरू भी उसी स्टेट आफ माइंड जने उन पगजिसान समझा रहे ने कि इत्थे भी बड़े सारे बंदे बैठे ने इत्थे गुनानक पाश्चा बैठे ने साच कान देविच इत्थे गुर्गोबिन सिंग जी बैठे ने कैने इत्थे बहुत ही जड़ा पर जड़े वर्ची उजने साड़े, जड़े साड़े अंदर साच एगा उदे थरूवी सारा वपार हो रहे है एक साच दी दुनिया एवी अपने अपणे अप्चे इग्जिस्ट कर रही है इन्नु पावे गुर्बानी ने बेगंपुरा देता कि इधरे साच खान देता ह पर एग दुनिया अज़े मैं फील नहीं कार पाँ दा क्योंकि मैं बारली दुनियां देनल एनक रोच गया हैं कि अपनी स्पिर्च्वालिटी मतलब कि अपनी अंतरात्मा नूँ भी महसूस नहीं कर सकता मेरे कोल एक सेकंड रोग के आपनी अंतर आत्मा दी गालवी नी सुनी जा सकती जदो मैं एक छोटा जया बच्चा सी ते किसे भी चीज नाल खेड़दा सी ते सारा त्यान उस वाली ला देंदा सी उस चीज ची ही मस्त हो जानदा सी पर होन सी कार कुछ हो रहे होने या ते त्यान हमेशा किते होवर होंदा है हुनता जिमें हौली हौली साधी स्पिर्च्वालिटी ही खत्म होई जा रही है स्पिर्च्वालिटी जड़ा ओ इस वर्चौल दुनिया तो इस फिजिकल दुनिया चे रहन दे होई एं जगत मिठ्या देविच रहनिदे है। आपने अंदर दे साचनू्व र्यालिटी नू समझना लिए। एं जड़ा शाफ सफर है वक्ति तहुं रियल ताखुति, यहाब आध्यातमक सफर है, यहाब मीरी नूसी बोली है। प्रश्ड़ा करें ग्यान वे लालों भी एं शाच दा सुनेया जिद्धा आया उद्धाइं डॉकुमेंट होया है इन दिछ आपने विचार नी एड़ की थे गए इस कोई होड गल्ला नी एड़ की तियां गई है कि जिवे मैं अज सोच लेया कि मैं आईटी इंजीनिर बना है जा मैं एक सिविल इंजीनिर बना है ता मैंनू ओस्च भी चैलेंजिस आउनगे एस तरह ही मैंनू गुर्बाणी पढ़ लगेवी चैलेंजिस आउनगे ते मेरा दिल करेगा ओठ के जाननू पर जे मैं समझ लेया कि एक चैलेंज है ते एनू मैं जितना है ते मैं गुर्बाणी मल त्यान देना शुरू करदावागा पर फिर भी मैं अथे पहुंच नहीं पा रहा जितने मैं पहुंच ना चौना तो यदा में चैलेंज है ओगा कि मैं को ले फाइव सेंसिज ने यदे पांच सेंसिज ने ने बारली दुनिया नू देखके बड़े खुश रहंदे ने इंदे विचे ंच्च निए ने मैं देखन दी शक्ति ये पांच सेंसिज ने मेरी सुनन दी शक्ति सुंंग नदी शक्ति मेरी स्वाधलैन दी शक्ति टी ये संुमडी दे थून किसी चीज ते ये निदू Rapid каких ते अङतन institute यह एक्चुल जिता मैंनू स्पिरिच्छ एक्पिरियंस नू संजण वस्ते में लिए सिगे पर क्योंकि बहुत बार्मुखी ने बार खचत हो जाना है तो यह हुन की कर देने खासकर जैसी इना दो सैंसिस्टर फोकस कर यह एक मेरे आख एक कान यह सब तो जादा इन्पुट मेरी बाडी नू दे रहें जिद्ध ही मैं सेरे उड़ दाँ नाल देनाली मेरी अक्टिवेट हो जान दी है उन मैं साब कुछ देखना शुरू कर देना उन देख देखके होगी रहा कि जिद्ध ही मैं किसी नो एक बहुत वड़ी कार से जान देखा उन्हें मेरे अंदर ग्रीड पैदा करती मздरा हम यॐदा जड़े Ну Championship जरी कांच जड़े लिए भी कांच जड़ेने वहibel्कट इन जड़ेया है ज़ेट जाधे ननी झी जड़ेत गचथा है इन उन गुरबानी चुग परणस्ट वीकार बेड़े मेरे नैनने ल हर गारे है सब कुछ देख रहे हैं पर गुर्बानी के रही है भी नैनों नींद, एक्चुल चिक नींद इचने, केडी नींद इचने, वो गन्दे पार द्रिष्ट विकार, पार मला पराया, पराया किये। साचमान लेनेया, ते साचमान के साध्य अंदर लालच या जैलस पैदा होनी शुरू हो जान दी है। पर गुर्बानी के रही है, बीस सरवन सोय, सुन निंद विचार। यह जाओ, मैंनों आम दुनियाच लगे लगे भी सर्वनता सोनद यहाँ जैद मैं अगर किसी बच्च नु कहना, के सो जाओ तो अखा मंद कर ला पर गुर्बानी कारी भी तर भी तर देस्टरू हैं तर अचमान इचार। और उन्हें की करना शुरू करता पर निंद वीचार उन्हें निंदया दी वीचार सुननी शुरू करती कुछ उच बड़ा मजा शुरू हो गानो उनु गुर्बानी के निए रसना सोय लोब मिठे साल इंदी जीव सीके नहीं सोगी जदि कैसी आम पास्चेट कहां जी जोगी जाग लिए जाग लिए परपस ही उस परपस लिए मैं जीब नो यूज नी कर रहा है तो पराय स्वाद वस्ते या ओ जड़े मिठ़्े स्वादाने विच हो खचत हो गी ओड़े जीब रस करके मैं बखरे बखरे विकाराने विच फस्दा गया इस सारी सेंसिस्ट में गल्त त साच इना सेंसिज ने इस साच ती गल करनी बंद करते हैं यह टोटली आउटवर्ड हो गए उन गुर्बानी चो मैंनों सेद मिल दी है कि इस सेंसिज मैंनों मिले कि हो सी खासकर जड़ा साइट ते साउंड क्योंकि इना चो सब तो जैदा इंपूट मेरे शरी नू जारी है यह मेरे मन नू जारी है जाला मान फिर इन्नू प्रोसेस कर दा गुर्बानी मन केंदी आयो सुनन पढ़न को बानी जड़ा एफ मेन परपस हीगा सीइंग दा ते लिसनिंग दा ओसी इस इथे बानी पढ़ना आई सीगे असी इथे गुर्बानी पढ़के आपना जीवन सु जाने वालिटी कहके भी समझा एक को साधी साच दी दुनिया वो साच जिस्ते समेदा भी कोई परबाव नहीं औन्नों असी वननेस दी दुनिया कहके भी समझा होने एक नवी दुनिया आ रही है जड़ी केवल ते केवल मेरी साइट ते साउंड दी सेंसिस दे उत्ते ही डिपेंडनेंट है उथे बागी ते इन सेंसिस दी विलोड नहीं हैंगी उस एक चश्मा पाले जांदा ते उस चश्मे दे विच मैंनू कम्प्यूटर दे सॉफ्टवेर रहीं एक नवी दुनिया दे विच परवेश कराता जांदा है उस दुनिया दे विच मैं इस फिजिकल दुनिया दे किसी वी चीज ने एक्सपिरियंस कार सगदा जे मैं किसी नो जड़ी सलाएगी है मरीज नो ओमै उस चश्मे दे सकता हैगा तो कोई भी मेरा एथ फिजिकल दुनिया दे एक्सपिरियंस है ओमै इस चश्मे दे रहीं के वलते के वाज साइट पे साउंड दे डिश्रेंस ने इना नो यूस करके उस वर्चुल रियलिटी दे वि कर दो कि जदो तुसी इस तर्तीति आए कि तौन्नु आख के स्पॉन्टेनियस कुद्रत दी सपोर्ट ली खड़े होना है कि आमे हो हुमन बिंग है बंदे ने कम्यूनिटी है सोसाइटी है या नेचर है तौनु अगर स्पॉन्टेनियस इमिजिट तौटे दमाग ऐसी फीलिंग सारी कि यह कुछ गज़त हो रहे हैं उते खड़े हो कि नॉर्मल है तुसी यह त्यानकना कि तुसी वर्चुल रियालिटी से इंफ्लूइंस ते नहीं हो रहे हैं पई अगर इंफ्लूइंस हो रहे हो तो एभी तो आनू नालेज्ट लेनी पएगी कि ओ सही या गलत हो रहा है कि नहीं तो आप करने नों ओज़े आइडेंटिफिकेन या पचान करनी पहेगी कि ओ मेनू एस स्पिरिच्वालिटी दे रातों या एस पातों डाइवर्सिफाई दे नहीं कर रहा है हार एक नवी काड आउननाल साधी जिंदिगी ता सौकी हो जान दिया पर असी मानवता दे कुछ पहलू भी गवालेने हैं जिद्धा एक माइक्रोवेव दी काड तो बाद असी अपना खाना शायद नैचुरली गर्म करके कदी खादा ही नहीं एद्धा ही कुछ चीज जां असी वर्चुल रियालिटी दे ओननाल पोल जावागे असी वर्चुल रियालिटी दी दुनिया जाना इन्ने मेरे अध्यातमक चौंसेप्ट्स नू या जिद्धा मेरे आज तक दे तरीके सिगे अपनी स्पिरिचुलिटी नू समझन दू इन्ने ओबड़े सारे तरीके नू चैलंज करदे नू फिजिकल बॉड़े जस्ट लाइक कैमरा कैमरे सारे सेंसर ने लेकिन ओए चीज क्याप्चर कर रही है लेकिन उफ एक फैक्ट है लेकिन एदे नाल साधी जडी स्पिरिचुलिटी इंक्रीज हो रही है कि नहीं ओधी ग्रोथ ओधी जर्नी ओधी विज्डम वद रही है कि तो स्पिरिचुल ग्रोथ लेकिन एदे जडी वर्चुल रियालिटी है एदी अंडरस्टेंडिंग भी रखनी पाएगी नाल-नाल कि की चीज असी मिस कर रहे हैं लाइफ मकान है, कार है, जॉब है ओ सब ठीक है लेकिन जडी खुशी है या जडी साधी पीस है इनर पीस जाधा तसली या अपने आप ते एक खुशी मेशूद हुन दी अपने आपने लेकिन एजडी वर्डिली चीजा ने एग उजन देखे एग तोडी ग्रीड डिजायर नू होर वदाउं दी है असी सेख के आये हां कि वर्चुल रियालिटी दोनों टोटली ओपोजिट अखर वर्चुल मिथया है ते रियालिटी साच है अगली जनरेशन दे पॉइंट आव यू तो सोचिए जडी इस वर्चुल रियालिटी नू डे वन तो एक्स्पीरिंस कर भी उन उन में जद गाल करांगा कि ए दुनिया वर्चुल है वो कहाँ फिजिकल दुनिया ते वर्चुल नहीं वर्चुल तो कुंप्यूटर वली दुनिया भून मेरे लिए इस फिजिकल वल्ड नू वर्चुल समझाना मिथे समझाना के चैलेंज होंगा ज़न मैं कमांगा कि साच सब अंदर सम्मैज जोत-जोत है सोई ओव सब अंदर है टूथ साब अंदर है रियालिटी साब न्युट्य कहारा है और वह नो तर्झ रेन्य एंडर ने रीटों ने वर्चुल रेलीयी के निस अफ। झाण day सा नो नी पद फखकrá है और इस फिजिकल डू न शाटेज वह नहीं कहा है और जोह तो आठ द दुनिया नू पढोरा द्यूनिया नू के है न dossier अगली जिनरेशनों से किमेसम जावाँगा ए सब तों बड़ा चैलेंज बढ़ना शुरू हो जाएगा आणवली दुनिया देविच अगर असी किसे चीजनों फील करना होगे ता असी अपनिया पंजे सेंसिस यूज कर सकते हैं असी उसनों सुन सागदे हां देख सागदे हां सोंग भी सागदे हां टेस्ट भी कर सागदे हां ते टाच भी कर सागदे हां पर वर्चो रियालिटीच असी कि एद्धा कदी कर भी पामागे हुँ अगला चैलेंज अड़ली वर्चौल रियालिटी दुनिया जड़ा आना शुरू हाएगा हो ए कि एड़ा वर्चौल वाल्डा एक सिरफ सिरफ मेरियां दो सेंसिस तही बेस्ट है एक सेंग एक साउंड कि एक पिछले वी पची साल डिजिटल सफर करके आया है इन देविचे सी देखिया है कि अखांते करना जाएड़ा बहेवियर है वो काफी चेंज हुआ है एन उन पापले कुछ एक्जेंपला तो समझ देया है वी साड़ी पिछली जेनरेशन सीगी न ओ किताबां पड़नदा काफी ज्यादा शौक रख दी सी साड़ा पंजाबी लिट्रेचर इवन गुर्बानी वो किन्ने किन्ने कंटेज अड़े सी ओ एपाड लेंदे सी क्योंकि अखां काफी यूस्टू सी कियां टेक्स्ट पढ़नदा है पर आस्ता आसा जियों जो सड़े को डिजिटल वल्ड असी काफी विज्वल हों देगे आज जी डेट विच इस जनरेशन नो जैसे के यह भी तिन कंटे दी मुवी देखनी ओ बड़े राम नल देख लेनी है पर जो मैंनों कमा के भी तिन कंटे कुई किताब पढ़नी है या गुर्बानी बढ़नी है वो बहुत ओड़ा चलेंज आज आसी आम देख दिया करांदे बिच जट्टा बच्चा है ना उन्हों जासे रोटी खवानी है उन्हों से जिन्ही मरजी कोशिश कर लिए रोटी नहीं खानदा जद तक कि असी टीवी नहीं आ न कर दे जिदें टीवी आ ओन ओन्दा ओं बच्चा इन्नू जो मरजी आपके नहीं नहीं साड़ा त्यान केवल स्क्रीम ते चला गया है ते डिजिटल वर्ड साधिया सेंसिस देऊ ते पहला तो ही प्रबाब पा रहा है पहला जंदो की बच्चा रोंदा सी ना ते माँ को चकती सी तो तच दी फीलिंग ना ली उस टच ना ली बच्चा चुपकार जदना सी मेरी माने में नू चकला है पर आज बच्चा किनना वी रोंदा है ऐसी आम ही कराई जेखले ने ते उन्हों सी चकती हो चूप नहीं करता इन्हों सी होर बिल्कुल रीसेंट एक्जेम्पल एक देखिए कि असी सारे नहीं एक कोविट दा जड़ा एक्सपिरियंस है असी हंडाया ते साड़े नेड़े ते वले कई जीव जड़े ने साड़े साग संबंदी रिष्तेदार जड़े ने वह इंदुस्तांच पूरे ह तो गया आज़े चलाना कर गए कर दो जदो असी फिजिकली एक पूरा एक्सम्शान गाड़ता एक्सपिरियंस असी अंडान दे या उस तबार जड़ा पोग दिया एक्टिविटी ओंदीयाने आसी उननों फिजिकली ज़ोगए अन्टिविटीज अटेंड कर दे हैं ते सा बानी पढ़न वस्ते ये स्पिरिच्वालिटी वस्ते मोटिवेशनली यूज करां ये ना करां पर ओ ख्याल जड़ा बैक आफ माइंड मेरे लिए बड़ दिनता करेंगा पर जदो कोविड दे दोरान साड़े नेडे तेडे वले कई साख संबंधी चलेगे असी ओनादे सस्कार ओनादे पोग डिजिटल वल्ड दे थ्रू ओन लाइन वीडियो कॉल दे थ्रू टेंड कीते पर उन्नी ज्यादा इंटेंस फिलिंग मेरे अंदर नही आई आई मैनू अफसोस होया मैनू थोड़े चरली गंवी होया मैनू थोड़ेचरली फिलिंग वी आई पर ओव फिलिंग इन्ही ज्यादा देर वस्ती मेरे अंदर नहीं रही चिसतो के मैनू अपरी लाइफ चोग एक्सपिरियम्स होया कि जादो इन्हा सारी चिज्जानों मैं डिजिटल स्क्रीन दे थूँ एक्स्पिरियंस कर रहे हैं ते मेरी सेंसिस जड़े ने ओवली फीलिंग नूँ अंदर तक नहीं लाएके जाता रहे है एक सचा सुचा इंसान राबते पूरा यकीन करदा है ते करदा भी रहेगा पर वर्चो रियाल्टी दे विज जे कर एक इंसान ही करना रणा पाएगा क्योंकि ओ इसनों किसे भी तरीके नाल चला सकता है तो है कि अधिने जड़ा वर्चो रियालिटी है एक एलेक्ट्रोनिक डिवाइस एलेक्ट्रोनिक मीडिया दे विच एक्जिस्ट कर रहे हैं इदे पिछे कोई बॉड़ी कोई ओगनाइजेशन है कोई कंपणी है या कोई इंडिवीजल है ओथे सानु यह त्यानक ना पहेगा कि साधी फिलोसफी दे कोडिकली साधे और जिड़े रभ परमेश्वर है ओधे विच कोई नहीं आ सकता असी जान मुझके किसे ना किसी तरह किसे थर्ड पर रियालिटी ते इंफॉर्मेशन प्रवाइड कर रही है जित्ते की तोड़ा मेंटल ग्रोथ एस पर गुर्बानी हो रहा है जित्ते की तुसी आप अपने अंदर मूर नू समझ के अपलाई करना लेकिन जित किसी दूसरे दे इंफ्लुएंस अंडर आ रहे हो फिर ओ एक तो ते ना ही कदी उन्ना नू समझाया की असी इनू किद्दा यूज करना है ते जे असी इन्ना चीजां वाल कदे ते आणी न देता ता कुछ समय बाद सानू एदी साजा मिलनी शुरू हो जाएगी ते एदा सब तो वड़ा प्रूफ है साड़े बच्चेयां दा बदल दा ब जिटल वर्ल्ड आजे आ रहे आसी सानू नहीं सी पता भी साड़े सेंसिस की में चेंज होने हैं इदा ही आसी ए नहीं दा सकते कि आज तो दस साल बाद वी साल बाद वर्चुर रियालिटी दा साड़ियां इना सेंसिस से की असर पएगा सानू नहीं पता पर एग अलता पकी है कि जिद्दा ही असी उस दुनिया दे वेच जा रहे हां साड़ियां अखा दा ते कन्ना दा भीवियर चेंज होना शुरू हो जाएगा ते ओस दा सड़ी अंतर आत्मा ते की असर होएगा एस अनु अजे नहीं पता पर एग आलता पक्की है की असर होएगा जरूर क्योंकि एस सेंसिस मैंनू स्पिरिचल बढ़नली मिलिया सी जिनना मैं इस टूस दी दुनिया तो होर दूर जाई जा रहे हैं मैट्रोस दुनिया तो पहले फिजिकल दुनिया चासी होनमें वर्चुल दुनिया चले जाना ते इदा पक्की का लायापी साड़ी इनस सेंसिस थे बहुत ज्यादा असर पहेगा जिए एक वड़े इमोशन सी एक वड़े पलेवले एमोशन जिस्टों के असी एक पिता एकस के हम बारक दाओड़ा पॉंसेट सी ए मुनुक्तादी सेवा पॉंसेप्ट सी गा किदरेने किदरे उन्हा एमोशन नों असी एक्सपीरियंस करने देविच थोड़े जे बनन दे जाबांगे यहांगे जए जब फॉंकि एठेडे छोड़े शोड़े साड़े साड़े चारिए सब्सक्राइब चैन्ज एकस्पीरियंस ने एक चैन्ज ओर रहा है तो सानु लगदा है व्यक्विच वर्चिव वल्ड़े विच जए साड़े इना सैंसिए बहाई ब मेरे जीवन दा समा खतम हो जा रहे है उन्हों समझान दिए गुर्बाणी मन दासरी कि मैं बजूर को रहे हैं मेरा शरीर जड़ा है वो बढ़ा हो रहे है फौर एक्जेंपल गुर्बाणी के दिए जार आई जोबन हा रहे है जार दा मतलब बुड़ेपा ते जोबन मेरा गुर्बाणी काफी जगाते यूज करती है मैंनो मोटिवेट कर ले एजड़ी वर्च्वल रियालिटी है एक किसे थर्ड परसंदी बनाई होई एन्वाइन्मेंट जोगी तो अनु दिखाई जा रही है उस सही नहीं रियल है नहीं हो लेकिन जिस तरह जादा बच्चे प्रस्ट उस वर्च्वल रियालिटी जो वद्दा जा रहे है असी आज दी जदो बैठे है सानु कोई प्रॉब्लम आंदी है तो असी पिछली जनरेशन दू डिसकेस करते हैं गाइड़न्स लें लेकिन जड़ी आन वाली जनरेशन है ओ जड़ी एन्वाइन्मेंट है जिन दी नॉलेज बेस बहुत ज़ादा है साड़े नालो एज दे हिसाम नालो असानु मैं में लगदा है कि बच्चे एक डिजिटल अवतार नो ही अपनी दुनिया समझ के बैठ जानगे ओ डिजिटल अवतार जड़ा की ओन्नू सिर्फ एक वर्चो रियालिटी दी दुनिया मे ही मिलेगा वह अपने स्रीर दा काट ते अपने डिजिटल अवतार दा जारा त्यां रखनगे ते ओस अवतार नू होर सोना बना हों दे विच लगगे रहनगे जिदना आइसाड़कोल आइफोन देविच गेमा देविच इन एप परचेजी जून दियाने उध्धे डिजिटल अवतार देविच होर कैपिबिलिटी स्पानवास थे उनू स्ट्रॉंग बनानवास थे उनू सोना बनानवास थे कुछ नकुछ फीचर जोनंगे या कुछ अपने अपने शरीर नाल नी उस वर्चु एवटार नाल ही ऐसोशेट करें फिर जा सनू एक उन्सेब्ट बच्चे नू सम्झाना पएगा क्योंकि असी बजुर्ग हो रहे हैं इसलिए सनू स्ट्रॉलिटी वाले पासे जाना चाहिए यह साथे अंदर अपने आप यो फील जर्णी वाले पासे जावाँ इसी जर्णी नू मैं यूज करके इना एक्जेंपलां दे थ्रू मैं दुझे नू ही मोटिवेट कर सब्सक्राइब पर अगली जेनरेशन ली शायदा एजिंग दा कॉंसेप्त ही खतम हो जाएगा फिर आसी गुर्बाणी दे इना कॉंसेप्ट सी एजिंग दे ओ फेल होने शुरू हो जानगे ते एस चीज दी आज दी दुनिया दे विच सब तो वड़ी उदारन है कॉस्मेटिक सर्जरी जिसना कॉस्मेटिक सर्चिरी है या मेक अप करते है या जो भी है असी सारे जने आपने आप दी जो फैक्ट है लाइफ दा किसी एज एज जने ओस तो अपनी डिनायल मोड़ चासी यंग दिखना चांदे है तो वी किसे तरीके ना इंफुलेंस्ट है वर्चुल रियालिट अपने उपर अपलाई कर रहे हैं जो असी है नहीं एक्चुली जो कुद्रत ने सानु नहीं आज दी रेच रख्या और जिस तरीके ना रहना चाह रहे हैं जिनना भी असी कुद्रत नेड़े हैं जिसना कुद्रत ने सानु रख्या है जिसना कुद्रत ने सानु रख्या है जहां ताहँ है ब arguments है बड़ा स्मार्ट हैं बड़ा है फिरिफेंग सबर्थ जाइढ कर दोग रहाइ्ट जिए उस दोस को सब्सक्राइब खारा देखाद e यह दुन्यादीडी नेचर है तेमपरेरी है तव है नेघरे मेरे साग संवंधी ने जो मेरे अले दुआ ने इस आरी बड़ी नेचर देने यह जो किसी ने भी मेरा साथ ने देना जिनना गुर्बानी केंदी तन्न दारा, संपत सगल, जिन अपनी कर्माण दारा हो गया, the literal meaning है, मेरी वाइफ, पर इनुजे अपना थोड़ाज एक्सपेंड करिये ते किसम दे मेरे relationships गुर्बानी बार बार है समझा रही है भी एड़े relationships ने एना चु किसीने भी तरे कामनी आना पर वर्चुल वाल्ड देविच मेरे को वर्चुल फ्रेंड जोन गे वो आर्टिफिशल इंटेलिजेंस वाले डिजिटल रोबोट्स ओन गे जो चो भी कंटेमेर लिए वेलेबलन है उन इससे तह मैं बच्चन समझा लेंदा सीगा कि देखो बेटा वो तोड़ा फ्रेंड सी उन्हों साथ लगी वो हॉस्पिटल गया या आलेद वाले कुछ रिष्टेदार सीगे मेरे अपने पिता जी कोई साल पेले पूरे हुए तो मैं ऑग्जेम्पल अपने बच्चे नाल जूज की ता कि देखो ए दादा जी जड़े सीगे आईसा डेनाल सीगे उनसा डेनाल न उन्होंनों कॉंसेप्ट बड़ा एलीन नगे ओके का नहीं आए देखो मैं उन्हें लॉग इन कीता है वाड़ा मेरा वर्चुल असिस्टेंट आया जड़ा मेरा वर्चुल फ्रेंड वो तो होने मी उत्ते ही है वो तो 24-7 उत्ते है और कमाल दिगालते है और बजुर्ग भ करी जा रहे है जिनना असी एक्शुल लाइफ स्क्रीन तो जिनना परे रहांगे और जिनना असी अपने ऑक्किपेशन, सुसाइटी, कम्यूटी ज विचरांगे जिनना कुद्रत दिनाला वो सानु बेटर अंडरस्टेंडिग देगा गुर्बानी दी राधर दन वर्चुल रियाल्टी तो सानु आपड़े बच्चों नू एस पास से थोड़ा जा मोटिवेट करना पहेगा कि स्क्रीन तो भी हटो क्योंकि स्क्रीन च आज दी डेट च जड़ी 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 है फिजिकल एज नालों उनना दी जड़ी अवेरनेस लेवल बहुत ज़ादा है जिस असी जड़ों दास साल दे सी वी साल दे सी ती साल दी जिन्नी साड़ी अवेरनेस ही ओधों प्रिंट मीडिया तो सी आज दी रेट चे हर एक देक और फोन हो गया और अनलिमिटेड इंफोर्मेशन नाल इंफोर्मेशन डाटा बहुत ज़ादा है लेकिन इंफोर्मेशन कट गी है ओस चीज दू समझन लेए अपना लोगका नू नू नेचर दे वेच फिजिकली ज़ादा रहना पहेगा ओं गुर्बाणी मैंनू कुत्ते एक्जेंपल दे थूरूसम जान ज़तों वफदारी नाल आपने मालक नाल काम करता है तो मालक खुष हो के उन्नू होरी नाम देंदा है और प्यार करता है तो कुद्रत ने यह सारे वराइटी ऑग्जेंपल्स बनाइसी मेरे ली तांकि मैं सेदला सेकां कि ज़तों मैं ग्रीडी हो जाना ते मैं अपना केड़े का मैंनू spiritually beneficial ने ते केड़े का मैंने नुकसान देन पर वर्च्वल वर्ड क्योंकि इंसान दे दिमांचों निकल के आ रहे है उदे चेड़े सारे ग्जेंपली नहीं हो और सानुए में लगदा है वी वर्च्वल वर्ड देविच हमेशा अच्छी अच्छी अच्छी अच्छी आशपेक्ट्स और पुरे पडिकलर जानवर दे कुछ ही एस्पेक्ट्स दिखाया जानुए वर्च्वल वेच एक लालची कुतेरी कहाणिताः विखेगी ही नहीं इस एक पुते नों शायद वफादार ही विखाया जाएगा जो सोना लगेगा जो मान् सो साड़े कोड़े जो कई तरह दे कुद्रत देव दारन सी, जन्नावाल देखके असी मोटिवेट होना सी, अपनी स्पिर्चुल जर्नी देवाल जाननू, वो सारे खत्म होने शुरू हो जानगे, पर की असी इस वर्चुल रियाल्टी नू कदे रोक सागदे हां? कि अनू समझना पहेगा कि एजड़ी नमा एंवार्मेंट नमा वर्ल्ड क्रियेट हो रहा है काफी हाथ तक हो रहा है और फ्यूचर की होएगा असी नहीं जान दे असी वर्चुल रियालिटी नो सी रोकनी सगदे तो इन्नों रोकना भी सड़ा काम नहीं क्योंकि यह भी हुक ट्रिव डेवलोपमेंट और स्पुरिच्छालिटी एक इस तरह मैंटेन करना है जो जो साथा हीमन ब्रेन प्रोग्रेस हो रहे है तो एंने नहीं नहीं डवांसमेंट कर दी रहने तेसानू मेंचीज एक इन एड़वांसमेंट्स नो आपने फादेली की में यूसकार सब ज क्योंकि यह पार्ट आप साथा एबोलुशन है कि नवी नवी चीज़ा अंधी रहनी है पर जैसी इस टेकनोलोजी दे फायदेवले पासे देखने शुरू करिये या इन्हों देखे कि इस अपने फेवर्ज की में यूज कर सकते है सो साड़ा एथे जड़ा अब्जेक्टिव एए कि वर्चुल रियालिटी नू किस्तरा आसी कंस्ट्रुक्टिव यूज करिये पर एद्धा न होए कैसी इन्हों जीमन दे हर खेतर दे विच्छी हर देमेंशन ची यूज करना शुरू कर दिये ओधे नुक्सान सानु भी पच्छी साल बाद पता लगन क्योंके बिना रिसर्च तो केवल ते केवल केवल कुमर्शल फादे ले ही इन्हों यूज करना सो कोजना को जैसे अपने कराने विच भी एज पेरेंट्स बच्चाना इस टॉपिक ते गल कर सकते हैं भी वर्चोल रियालिटी नों सी किन्ने के चर वस्चे यूज करना है यह सानु नजर रखने चाहिए भी उकार की रहने दे विच तांकि ए नहों है के वो बहुत दूर निकल जान ते सानु एड़े दो नुकसान ने वो पंचे साल बास्तमा जान ते फिर साड़ेली रिवर्स करना मुश्किल हो जाए जिस सानु लगदा है कि यह वर्चो रियाल्टी दुनिया दे हर खेतर विच यूज हो सकती है ता सानु इसनु स्पिर्चुालिटी दे लही भी राक सागदे है ते उस दे विच एक वफादार कुटे दी कहाणी मी राक सागदे है जो साच है उनु ओधा ही दिखाया जाए जिदना साड़ी असल दुनिया दे विच हंदा है जड़े एथे आस्टेलिया जड़े सिख सिगे पराणे हुना बारे रिसर्च करदा हुआ ते पिंड़ा जगया ते एतरह ही एक पिंड़ च असी गए तो 500 साल पहले उस रेगी स्तांच जिते कोई सब्सक्राइब कोई डिरेक्शन नहीं है लेफ्ट राइड किदर जाना कोई पता नहीं है रात पाएगी कोई डिरेक्शन दा सेंस नहीं है वो चो किस तरह आके रहे तो उस चीज नू असी दिखाते सकते हैं वी टुएच लेकिन जिडिए फैक्ट और फीलिंग्स है इमोशन से ओ बाहर निली आ पारें एक कोई स्लूशन सान लग देने जैसी ननू इस पासे तुरिये तक किदर ना किदर आसी वर्चॉल रियालिटी नू अपने फाइदेली यूस कर सकने विकास हर समाज़दा हिस्सा है ते असी इस दे खिलाफ नहीं पर जेकर कोई विकास सानू साड़ी कुद्रत साड़ी स्पिर्ट ते साड़ी जिंदगी दी सचाई तो दूर कर रहा है ता ओदेलाई साड़ी मानवता नू खड़े होना पावेगा साड़ा यतन वर्चो रियालिटी नू रोकन्दा नहीं बलकि एस डॉक्युमेंटरी रही साड़ा उदेश सिर्फ ते सिर्फ जागरुकता पैदा करन्दा है कि केमे अध्यात्मक संसार दे कुछ पर संग इस दे आउन नाल बदलना शुरू हो सागदे हन सानू बस ए यकीनी बनावंदी लोड है कि केमे अउन वाली ए वर्चो रियालिटी नू असी मनुक्ता ते कुद्रदे फैदे लेई वर्थ के अपने अध्यात्मक सफर नू समझ साक दे हाँ किते एद्दा ना होए कि असी अपनी दुनियादारी विच उल्ज के अपनिया दुनियावी जिमेवारियां नू इपोल जाईए किते एद्दा ना होए कि साधियां अखां ते खुलियां ने असी जाग भी रहे हां पर अखां सामने जो भी चल रहा है वो समझी नहीं आ र देहां कि किते एद्दा ना होए कि यसी जागदे होए भी नीज देवे जहां कि यसी जाओ टो कि भाद यसी जाद जादया कि Sum K कि याद ना होँ बंदेवन से लोग विजय कि यहां डाद रता some झाल झाल